हेलो दोस्तों, आज हम लोग time and work में नौवां पार्ट पढ़ेंगे और इसमें आज हम काम छोड़ने अथवा शेष बचे काम वाले प्रश्नों को हल करेंगे। तो चलिए दोस्तों क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन है आज का हमारा, ए बी किसी काम को 10-15 दिन में पूरा करते हैं तो ए ने काम शुरू किया और 4 दिन तक काम करने के बाद काम छोड़कर चला जाता है, तो शेष बचा काम बी कितने समय में पूरा करेंगे तथा कुल काम कितने दिन में समाप्त होगा। क्वेश्चन में हमसे ये पूछा है। ऐसे क्वेश्चन को देखिए, यहाँ पे दिया है ए और बी। ए करता है 10 दिन में, बी करता है 15 दिन में। तो यहाँ पे दोनों का टोटल काम निकालेंगे। दोनों का टोटल काम निकालने के लिए 10 और 15 का एलसीएम लेंगे। एलसीएम कितना होगा, 30 होगा। ये टोटल काम निकल गया। अब ए 10 दिन में 30 काम, तो ए एक दिन में 3 काम करेगा और बी एक दिन में 2 काम करेगा। ठीक है, क्वेश्चन में कह रहा है कि ए ने काम शुरू किया और 4 दिन तक काम किया। 4 दिन तक काम किया, कौन, ए काम किया। यानी एक दिन में ए 3 काम करता है तो 4 दिन में कितना काम करेगा, तो 4 का मल्टीप्लाई कर देंगे तो 4 तिहाई 12 काम करेगा। ए 12 काम किया और टोटल काम कितना करना है, 30 काम। 30 काम में से यह 12 काम ए कर दिया तो 30 में से हम माइनस कर देंगे 12। 30 में से 12 माइनस कर देंगे तो शेष काम कितना बचेगा, यहाँ पे बचेगा 18 बचेगा, यानी शेष 18 काम बचेंगे। क्वेश्चन में यह कह रहा है कि शेष बचा काम भी कितने समय में पूरा करेंगे, कितने समय में पूरा करेगा, तो 18 में हम क्या करेंगे, 2 से भाग कर देंगे। 18 में 2 से भाग, ये 18 है, 18 में हम 2 से भाग कर देंगे, क्योंकि ये पूछा है बी कितने समय में पूरा करेंगे, तो बी यहाँ पे 2 काम करता है तो 2 से भाग कर देंगे तो दो नवा अट्ठारह, यानी बी कितना दिन में करेगा, तो ये बी करेगा 9 दिन में। ठीक है, अब यहाँ पे क्वेश्चन में आपसे पूछा है कि तथा कुल काम कितने दिन में समाप्त होगा। कह रहे कुल काम कितने दिन में समाप्त होगा, यानी टोटल काम। तो यहाँ पे हम लिखेंगे कुल काम, कुल काम, कुल काम कितना दिन में समाप्त होगा? तो यहाँ पे देखिए जो ए है चार दिन तक काम करता है और बी नौ दिन तक काम करता है। ये चार दिन तक काम करता है, बी नौ दिन तक काम करता है। दोनों कितना दिन काम करेंगे? तेरह दिन काम करेंगे। दोनों कितना दिन काम करेंगे? तेरह दिन काम करेंगे। तेरह हमारा राइट आंसर होगा। ठीक है दोस्तों, तो मुझे उम्मीद है कि आप इस क्वेश्चन को अच्छे से समझ गए होंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, ए बी किसी काम को बारह सोलह दिनों में पूरा करते हैं। उन दोनों ने एक साथ काम शुरू किया और तीन दिनों तक काम करने के बाद एक काम छोड़कर चला जाता है। अब शेष बचे काम को बी पूरा करता है, तो कुल कितने समय में काम समाप्त होगा? क्वेश्चन में हमसे ये पूछ रहा है। यहाँ पे देखिए ए है और ये बी है। ए करता है बारह दिन और बी करता है सोलह दिन, तो दोनों का टोटल काम निकालेंगे तो दोनों का टोटल काम कितना होगा? टोटल काम अड़तालीस। टोटल काम निकालने के लिए बारह और सोलह का एलसीएम लेंगे तो एलसीएम कितना हो गया? अड़तालीस हो गया। अब ए बारह दिन में अड़तालीस काम, तो एक दिन में कितना काम करेगा? चार काम करेगा और बी तीन काम करेगा। ठीक है, अब ये कह रहा है क्वेश्चन में कि दोनों एक साथ काम शुरू किया, दोनों एक साथ काम किया तो कितना काम हुआ? तो चार और तीन जोड़ेंगे कितना होगा? सात काम हो गया। दोनों कितना काम करेंगे? सात काम करेंगे। अब यहाँ पे देखिए कह रहा है कि ये तीन दिनों तक काम करने के बाद, मतलब ये दोनों एक साथ काम किए और तीन दिन तक काम करने के बाद ये काम छोड़कर छोड़कर चला जाता है। तो ये जो है तीन दिन तक काम किए दोनों मिल करके, दोनों का काम साथ है तो दोनों तीन दिन तक काम किए तो कितना कितना काम किए? ये इक्कीस काम किए। सात का तीन में गुणा कर देंगे कितना होगा? इक्कीस काम, यानी दोनों मिलकर इक्कीस काम किए। अब टोटल काम कितना है? अड़तालीस काम है। तो यहाँ पे अड़तालीस काम में से इक्कीस काम घटा देंगे तो वहाँ पे शेष काम निकल जाएगा। तो आठ में से एक गया सात और चार में से दो गया दो, यहाँ पे सत्ताईस काम शेष बचा। अब जो शेष काम है कौन करेगा? बी करेगा। तो बी यहाँ पे तीन काम करता है तो यहाँ पे सत्ताईस में हम तीन से भाग कर देंगे तो तीन नवा कितना होगा? सत्ताईस, यानी नौ दिन काम करेगा। नौ दिन कौन काम करेगा? तो बी नौ दिन तक काम करेगा। अब यहाँ पे कह रहा है कि कुल काम कितने समय में समाप्त होगा, कुल काम कितने समय में समाप्त होगा। तो यहाँ पे देखिए ए और बी दोनों मिलकर तीन दिन तक काम किए और बी अकेला नौ दिन तक काम किया। अब दोनों मिल करके कुल कितना काम करेंगे तो यहाँ पे लिखेंगे कुल काम कुल काम बराबर, यहाँ पे कुल काम, तो कुल काम दोनों मिलकर तीन काम किए हैं और बी अकेला नौ काम कर रहा है, तो नौ और तीन जोड़ेंगे तो कितना काम हुआ, बारह काम हुआ। दोनों कितना काम करेंगे, बारह काम होगा। ये बारह हमारा राइट आंसर होगा। ठीक है दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन दिया है, ए बी किसी काम को दस पंद्रह दिनों में पूरा करते हैं, उन दोनों ने एक साथ काम शुरू किया, परंतु काम समाप्त के तीन दिन पहले ए ने काम छोड़कर चला गया, तो कुल काम कितने दिनों में समाप्त होगा। अब यहाँ पे ये ए है और ये बी है, ये ए है और ये बी है, तो ए करता है दस दिन में, बी करता है पंद्रह दिन में। दोनों का टोटल काम निकालेंगे। टोटल काम निकालने के लिए एलसीएम निकालेंगे। दस और पंद्रह का एलसीएम कितना होगा, तीस होगा। अगर ए करता है दस दिन में तीस काम तो एक दिन में तीन काम करेगा और बी एक दिन में करेगा दो काम। क्वेश्चन में यहाँ से फिर से पढ़ेंगे, यहाँ पे कह रहा है कि उन दोनों ने एक साथ काम शुरू किया, परंतु काम समाप्त किए तीन दिन पहले, तीन दिन पहले एक काम छोड़कर चला जाता है, तो कुल कितने दिनों में काम समाप्त होगा। अब देखिए, एक काम छोड़कर चला जाता है तो ऐसे क्वेश्चन में जो छोड़कर चला जाता है उससे ज़बरदस्ती काम करवा लेंगे। तो यहाँ पे एक तीन दिन तक, तीन दिन तक ये जो है, सॉरी, कह रहे कि परंतु काम समाप्त के तीन दिन पहले ए छोड़कर चला जा रहा है। जब ए छोड़ के जाता है तो इससे ज़बरदस्ती काम करवाएंगे। तो ये कितना काम किया, नौ काम किया, यह नौ काम किया। अब ये नौ काम किया और टोटल काम कितना था, तीस। यहाँ पे नौ काम ज़बरदस्ती करवाया जा रहा है, पहले तीस काम था तो तीस में ये नौ काम जोड़ देंगे, तो नौ काम जब जोड़ेंगे तो तीस और नौ कितना हो गया, उनतालीस काम हो गया। यहाँ पे उनतालीस काम हो गया। अब उनतालीस काम ये हो गया। तो ये कहा है क्वेश्चन में कि पहले एक काम छोड़कर चला गया तो कुल कितने दिनों में काम समाप्त होगा, कुल कितने दिनों में काम समाप्त होगा, क्वेश्चन में ये पूछ रहा है। तो यहाँ पे ये कह रहा है कि उन दोनों ने एक साथ काम शुरू किया, एक साथ काम शुरू किया, तो ये, ये तीन दिन काम कर रहा था, ये दो काम कर रहा था, तो ये कितना काम हुआ टोटल, पाँच काम हुआ। टोटल कितना हुआ, पाँच काम हुआ। अब पाँच काम से ये उनतालीस में हम क्या कर देंगे, भाग कर देंगे। जब भाग करेंगे तो पाँच सत्ते पैंतीस हुआ, पाँच सत्ते पैंतीस और नौ में से पाँच गया कितना हो गया, चार हो गया। तो यह सात सही चार बटे पाँच दिन होगा, सात सही चार बटे पाँच दिन हमारा राइट आंसर होगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
अगला क्वेश्चन है ए बी सी किसी काम को 12, 15, 20 दिनों में पूरा करते हैं। ए ने तीन दिन काम किया, अब वह काम छोड़कर चला जाता है। अब बी उसी काम को चार दिन में करता है और वह भी काम छोड़कर चला जाता है। शेष बचे काम को सी समाप्त करता है, तो शेष काम कितने दिन में तथा पूरा काम कितने दिन में समाप्त होगा। अब यहाँ पे देखिए ए है और ये बी है और ये सी है। ए कर रहा है बारह दिन में, बी कर रहा है पंद्रह दिन में, सी कर रहा है बीस दिन में। तीनों का हम एलसीएम निकालेंगे, बारह पंद्रह बीस का एलसीएम निकालेंगे तो हो जाएगा साठ, और ये साठ जो होगा टोटल काम होगा। तो ए एक दिन में, जैसे बारह दिन में साठ काम, तो एक दिन में पाँच काम करेगा, और बी एक दिन में चार काम करेगा, सी एक दिन में तीन काम करेगा। क्वेश्चन में ये कहा है कि ए तीन दिन तक काम किया तो ए पाँच काम कर रहा है, तो तीन दिन, तो यहाँ पे तीन दिन से गुणा कर देंगे, तो तीन पच्चे कितना हो गया पंद्रह, यहाँ पे हो गया पंद्रह काम। ठीक है, अब ये कह रहा है कि वह काम छोड़कर चला जाता है, अब बी उस काम को चार दिन तक करता है, तो बी का यहाँ पे चार काम है तो चार दिन करता है, तो ये कितना करता है सोलह काम करता है। ठीक है, ये सोलह काम करेगा। तो अब ये कहा है कि और वह भी काम छोड़कर चला जाता है, तो शेष बचे काम को सी समाप्त करता है, सी समाप्त करता है, तो शेष काम कितने दिन में तथा पूरा काम कितने दिन में समाप्त होगा। तो यहाँ पे पंद्रह और सोलह जोड़ेंगे तो कितना हो गया, सोलह और पंद्रह इकतीस हो गया, सोलह पंद्रह इकतीस हो गया। तो साठ काम में से साठ काम में से यह इकतीस काम हो चुका है, ये सोलह पंद्रह जोड़ेंगे तो इकतीस काम होगा। अब इकतीस काम हो चुका है तो यहाँ से घटा देंगे तो शेष काम निकल जाएगा। तो दस में से एक गया नौ, अब पाँच में से तीन गया दो, यहाँ पे उनतीस काम शेष बचा है। अब शेष बचे काम को कौन करेगा, सी करेगा। तो सी का तीन काम, सी तीन काम कर रहा है, तो यहाँ पे उनतीस में हम तीन से भाग कर देंगे, उनतीस में तीन से भाग कर देंगे, तो यहाँ पे तीन नवा सत्ताईस हुआ और बच गया दो बटे में तीन, यानी नौ सही दो बटे तीन दिन लगेगा किसको, सी को, यानी सी नौ सही दो बटे तीन में तीन दिन में पूरा कर देगा। कह रहा है यहाँ पे कि पूरा कितने दिन में समाप्त होगा, यानी पूरा काम कितने दिन में समाप्त होगा। तो यहाँ पे देखिए ए कितना दिन काम कर रहा है, तीन दिन काम काम कर रहा है। यहाँ पे लिखेंगे पूरा काम, पूरा काम कितना दिन में समाप्त होगा ये पूछ रहा है। तो ए तीन दिन तक काम किया, बी चार दिन तक काम किया तो प्लस चार, और सी कितना दिन काम कर रहा है नौ सही दो बटे तीन, तो प्लस नौ सही दो बटे तीन। अब सबको जोड़ देंगे तो चार और तीन कितना हो गया सात, और सात और नौ हो गया सोलह, यानी सोलह सही दो बटे तीन काम, सोलह सही दो बटे तीन दिन लगेगा तीनों को करने में। तो सोलह सही दो बटे तीन हमारा राइट आंसर होगा। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आप क्वेश्चन को अच्छे से समझ गए होंगे। तो दोस्तों वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए। धन्यवाद।